Hello friends, welcome back to the channel. Friends, मेरा नाम है रमेश और आप देख रहे हो आपका अपना चैनल the knowledge race. इस Video के अंदर हम लोग जनरल स्टडीज़ के एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं जो JKSSB के द्वारा रिसेंटली एग्जाम में पूछे गए थे, उन क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। जे एमसीक्यू का Practice Set-1 है और आपको सेकंड भी बहुत ही जल्द मिल जाएगा, जो आपके अपकमिंग एग्जाम है, जो एसआई का, इंस्पेक्टर का, finance account assistant का, या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो एग्जाम PSC के द्वारा होने जा रहा है, तो उसमें भी आपके लिए जे एमसीक्यू जो है वो हेल्प करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स इसको देखते हैं। फ्रेंड्स JKSSB के द्वारा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इस Video के अंदर जो खुद एनालाइज कर पाओगे कि 20% क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सिंपल रहते हैं, जो कोई भी बच्चा उसका आंसर दे पाएगा, और उसके 50% क्वेश्चन जो है वो मॉडरेट रहते हैं, जो थोड़े से ना ईजी होते हैं ना डिफिकल्ट होते हैं, और आगे वाले उसके जो 30% क्वेश्चन होते हैं वो टफ हो जाते हैं, और ये 30% ही जो आपकी सिलेक्शन करवाते हैं। यहाँ पे जो है इन दोनों सेक्शनों को करके आप 70 टू 75 तक क्वेश्चन कर पाते हो, लेकिन वो आप कहीं ना कहीं सिलेक्शन से रह पाते हो। तो इसके ऊपर आपको फोकस करना है, ये 30% क्वेश्चन जो है कहाँ से JKSSB पूछता है, किस टाइप के पूछता है, तो वो सारे हम इस Video के अंदर जो है वो डिस्कस करेंगे। आप खुद भी देख पाओगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन जो है वो टफ कैटेगरी के थे। और ये जो क्वेश्चन है ये मैंने फ्रेंड्स लिए हैं 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 15 तक जो है, जो आपका एग्जाम हुआ था Junior Health Inspector का JKSSB के द्वारा, उससे लिए गए हैं। और 16 से लेकर 30 नंबर तक जो क्वेश्चन है वो जूनियर जो Supervisor और Sub Auditor के एग्जाम में पूछे गए थे। तो ये वहाँ से ये क्वेश्चन लिए गए हैं, मेरे द्वारा खुद एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं बनाया गया है। इसके साथ ही हम डेली बेसिस के ऊपर जो है चैनल के ऊपर क्विज करवाते हैं, बहुत सारे बच्चे, हज़ारों के हिसाब से बच्चे उसका आंसर देते हैं, तो आप भी इसका जो है बेनिफिट ले सकते हो। आपको क्या करना है, चैनल खोलना है, the Knowledge Race खोलना है, और उसके बाद जो आप होम, Video और प्लेलिस्ट, इसके साथ ही आपको एक कम्युनिटी दिख जाएगा। कम्युनिटी के ऊपर क्लिक करोगे तो नीचे क्या आपको ये बहुत सारे एमसीक्यू हम डेली बेसिस पे जो है क्विज पूछते हैं, तो हज़ारों बच्चे इसका आंसर करते हैं। जैसे इसका आंसर भी जो है 1.1 के बच्चों ने दिया है, तो आप भी इसके आंसर दे सकते हो और खुद अपने आप को जो है वो इम्प्रूव कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से Video को स्टार्ट करते हैं। चैनल के ऊपर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, और इसकी पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी वो मैं आपको लेक्चर के एंड में बताऊंगा विद आंसर, इसकी पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो हमारा है वो पूछा गया है, जेरी मेला जो है create a significant selling outlet for dash crop. तो जेरी मेला जो है मैं आपको बता दूं, जो जम्मू से 20 किलोमीटर दूर जो है, जो जम्मू हमारा है, जम्मू अखनूर हाईवे है, उसके किनारे पे एक गांव है, वहां पे जो मेला होता है। और जो जे किसकी याद में जे होता है, जो बाबा जित्तो की याद में, जे भी आपको याद रखना है। बाबा जित्तो जो थे वो एक किसान थे और आज से 500 साल पहले जे लगभग हुए थे। और जे किसान थे और जमींदारी सिस्टम से बहुत ही तंग आ चुके थे, और इन्होंने अपने आप को क्या कर दिया था, कुर्बान कर दिया था, मतलब खुद सुसाइड कर दिया था, मर गए थे जे हक की लड़ाई लड़ते लड़ते। और इनकी बेटी भी थी, उनकी बेटी का क्या नाम था वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और यहाँ पे एक मेला जो लगता है, जो हर साल जो लगता है मेला, कब लगता है जी, अक्टूबर और अक्टूबर और नवंबर के मंथ में जो मेला लगता है। और यहाँ पे एक क्रॉप की बहुत ज़्यादा सेलिंग होती है, उस क्रॉप का नाम है शुगर केन, जो आपको याद रखना है। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है, which of the following state share its capital with Haryana. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, यही जो 20% की कैटेगरी में मैंने बताया वहां पे आता है। तो हरियाणा जो है वो अपनी कैपिटल किस स्टेट के साथ शेयर करता है? तो पंजाब के साथ अपनी कैपिटल शेयर करता है। और हरियाणा और पंजाब की कैपिटल कहाँ पे है? चंडीगढ़ में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, which is the percentage of area under the forest in Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir में जो फॉरेस्ट जो है वो कितने परसेंट एरिया के ऊपर है? फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी होते हैं और टफ भी होते हैं, अगर आपको क्लियर कट नहीं पता है तो ये इनका, क्योंकि जो फैक्चुअल होते हैं तो गलत आंसर देने के बहुत सारे चांसेस रहते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आप तभी अटेम्प्ट कीजिएगा अगर आपको क्लियर कट उसका आंसर पता है। तो इसका जो परसेंटेज वाइज एरिया जो फॉरेस्ट के अंदर है तो वो 19.95%। ये टेंथ की बुक जो आपकी ज्योग्राफी की है वहां से भी आपको ये आंसर मिल जाएगा। द अगस्टा मास्टर ट्रॉफी जो है related to which of the following games and sports. Augusta master trophy जो है वो किस गेम और स्पोर्ट में दी जाती है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है वो जी गल्फ में जो है वो गोल्फ में दी जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो है, at which place does river Ganga enter the plains in India. River Ganga जो है वो प्लेन में कहाँ से एंटर करती है? रिवर गंगा जो है इसके पीछे भागीरथी एक रिवर है और एक अलकनंदा, ये दोनों रिवर जो हैं, जो गंगा जो पीछे गंगोत्री की साइड से निकलती है, तो यहाँ से दो रिवर जो आते हैं भागीरथी और अलकनंदा आते हैं, जे आके दोनों मीट करते हैं देवप्रयाग में, और देवप्रयाग के नीचे जो ये दोनों दरिया मिलके एक ही दरिया हो जाता है तो उसको हम गंगा के नाम से जानते हैं। और जे कहाँ पे है? जे सारे उत्तराखंड में, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये उत्तराखंड में है। और उत्तराखंड में जब गंगा प्लेन के अंदर एंटर करती है तो वहाँ का जो नाम है वो हरिद्वार है। और हरिद्वार जो बहुत ही एक रिलीजियस प्लेस भी है, यहाँ पे बहुत सारे पिलग्रिमेज, मेनली जो अस्थियाँ लेके आ, लोग जहाँ पे जाते हैं हिंदू धर्म में, तो मेनली उसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो ये इसका आंसर जो है वो है हरिद्वार। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है आपका, which of the following district in Jammu region of the Jammu and Kashmir. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, बच्चों वाला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी जो है डिस्ट्रिक्ट जो है वो जम्मू में, जम्मू जम्मू एंड कश्मीर के जम्मू रीजन में आती है। तो आपको पता है कि बारामूला कश्मीर डिवीजन में आती है, अनंतनाग और बडगाम जे भी वहां पे आती है। तो इसका आंसर जो है वो पुंछ डिस्ट्रिक्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, which of the following cities in the capital of Telangana. और ये थोड़ा सा ट्रिकी इसलिए है कि क्योंकि तेलंगाना की जो कैपिटल और इसके साथ जो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है, ये दोनों पहले एक ही जगह थी। तो दोनों कहाँ पे थी? उस जो थी हैदराबाद में। अभी मैं इसका आंसर बताता हूँ आपको, ये दोनों की पहले हैदराबाद थी, उसके बाद इसको जो है वो चेंज कर दिया गया। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो तेलंगाना जो स्टेट है जो कब बनी थी। तेलंगाना जो स्टेट है वो 2 जून जी आप लिख सकते हो सेकेंड जून जो है 2014 में जो है ये बनाई गई थी। इसको कहाँ से अलग किया गया था? आंध्र प्रदेश से अलग किया गया था। तो ये स्टेट अलग होगी, पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की कैपिटल एक ही थी, हैदराबाद में थी, और अभी जो तेलंगाना की कैपिटल जो है वो कहाँ पे है? हैदराबाद में है। तो इसका जी राइट आंसर था हैदराबाद। अब आपको ये बताना है कि आंध्र प्रदेश की कैपिटल कहाँ पे, तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल अब चेंज हो गई है, उसका जो नाम है उसका है अमरावती, ठीक है, अमरावती इसका नाम लिख लेना आप, अमरावती इसका जो है नाम है, तो जी आप लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं, where is the Gangaikonda Cholapuram located? ये कहाँ पे है गंगईकोंडा चोलापुरम फ्रेंड्स? ये एक साउथ इंडिया में है, और साउथ इंडिया में कौन सी स्टेट में है? तमिलनाडु में है। और ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है कि ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, और यहाँ पे क्या मेनली शिव टेम्पल है, ठीक है, शिव टेम्पल है यहाँ पे, तो ये भी आपको याद रखना है, तो तमिलनाडु में ये है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, which of the following battles happened between the Alexander the Great and King Porus. King Porus और अलेक्जेंडर द ग्रेट, इनके बीच एक बैटल लड़ी गई थी, वो बैटल का नाम क्या था? पहले आपको ये पता होना चाहिए कि लड़ी कब गई थी। ये 326 फ्रेंड्स, ये याद रख लीजिए, 326 जो बीसी थी वहां पे ये कैपिटल सॉरी जो लड़ाई थी थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में अलेक्जेंडर द ग्रेट और किंग पोरस के बीच लड़ी गई थी। तो ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, अलेक्जेंडर ग्रेट इंडिया के ऊपर उसने चढ़ाई कब की थी, इंडिया को कब कंकर किया था, कब इंडिया में आया था, तो बहुत बार ये पूछा जाता है। तो ये इसका आंसर जो है वो थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में है। और ये आए थे, ये कहाँ पे है? जो आज का सिंध पाकिस्तान है, ठीक है, सिंध एरिया जो है पाकिस्तान के अंदर जो है, और ये यहाँ पे आके इन्होंने एक लड़ाई लड़ी थी, उस लड़ाई का नाम था बैटल ऑफ हदस्पस, ठीक है। और इसके बाद इस अलेक्जेंडर द ग्रेट ने पोरस को हराया था और उसके बाद वो इंडिया के ऊपर उसने जो है कब्जा किया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन जो है आपका वो है पॉइंट कैलिमर वर्ल्ड सेंचुरी है जी, और ये पॉइंट कैलिमर वर्ल्ड सेंचुरी कहाँ पे है? तो याद रख सकते हो पॉइंट कैलिमर जो है तमिलनाडु में एक वर्ल्ड सेंचुरी है तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, Rishabhadeva the first Tirthankara of Jain Jainism was born at. Tirthankara क्या होते हैं फ्रेंड्स? जनरली टीचर होते हैं, जो रिलीजियस टीचर होते हैं, धर्म के प्रचारक जो होते हैं। और जैन धर्म के जो पहले धर्म के प्रचारक थे उनका नाम था ऋषभदेवा। और ये इनका क्या पूछा है इन्होंने, बर्न कहाँ पे हुए थे, जगह का नाम पूछा है। तो ऐसे क्वेश्चन भी टफ की कैटेगरी में आते हैं। देखो डायरेक्टली इन्होंने स्टेट भी नहीं पूछी है, और यहाँ पे क्या पूछ लिया इन्होंने, जाके आपको एक जगह का नाम पूछ लिया। तो ये आपको बताना है कि ये कहाँ पे था, और ये था फ्रेंड्स अयोध्या में, ठीक है। ऋषभदेवा जो थे वो अयोध्या में पैदा हुए थे, और अयोध्या कहाँ पे है? यूपी में है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, अयोध्या जो है यूपी में है, तो ये यहाँ पे पैदा हुए थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ जो है, which of the following is associated with Hindustani music. इनमें से कौन सा जो है हिंदुस्तानी म्यूजिक से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है? तो इसका आंसर है फ्रेंड्स तुमरी। तुमरी क्या होता है, एक हिंदी वर्ड है जिसका मतलब है कि डांस करते करते चलना, मतलब डांसिंग स्टेप जो जिसको हम बोलते हैं, तो डांस भी करना और चलते भी रहना, तो ये जो है तुमरी उससे जुड़ा हुआ है। तो इसका राइट आंसर ये था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, who finished the construction of Purana Qila old fort in New Delhi. तो न्यू दिल्ली में जो पुराना किला है, ओल्ड फोर्ट है, उसकी कंस्ट्रक्शन जो थी वो ख़त्म किसने की थी? तो ये आपको इसका आंसर जो है वो याद होना चाहिए। देखो फिफ्टीन थर्टी एट में इसकी कंस्ट्रक्शन जो थी वो शुरू करवाई गई थी किसके द्वारा, हुमायूं के द्वारा। ठीक है, हुमायूं मुगल डायनेस्टी के थे, तो हुमायूं के द्वारा इनकी कंस्ट्रक्शन शुरू करवाई गई थी। और उसके बाद इसको जो ख़त्म किया था फिफ्टीन फोर्टी फाइव में ख़त्म किया गया था, किसके द्वारा, शेर शाह सूरी के द्वारा इनको ख़त्म किया गया था। तो ये इसका राइट आंसर जो है वो डी है, शेर शाह सूरी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, where was the Mughal emperor Akbar crowned at the age of thirteen year. ये भी थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन आते हैं। थर्टीन ईयर जब उनकी उम्र थी, अकबर तेरह साल की उम्र में ही राजा बन गए थे, और इनका जो है वो इनको राज तिलक इनका कहाँ पे किया गया था, ये क्वेश्चन पूछा पूछा गया है। तो ये देखो स्टेट्स का नाम भी नहीं दिया गया, स्टेट्स का नाम हो तो थोड़ा सा सिंपल हो जाता है। तो ये जो यहाँ पे दिया है तो इसमें से कौन है, वो है कालानूर जगह का नाम है। और कालानूर ये यहाँ पे कहाँ पे है, ये हरियाणा में है प्रेजेंट डे, और यहाँ पे इनको जो है इनका राज तिलक जो था वो किया गया था, ये क्वेश्चन आया था। तो इसका राइट आंसर जो है वो ए है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और लास्ट क्वेश्चन जो Junior इंस्पेक्टर, जो हेल्थ इंस्पेक्टर का एग्जाम हुआ था उसमें से ये क्वेश्चन लिए गए थे, और लास्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है वहां से लिया गया था। Shillong is the capital city of which of the following north eastern state of India. तो most simple question, north eastern state जो है हमारी इंडिया की वो सेवन स्टेट्स हैं, और उसमें से एक जो शिलोंग कैपिटल है वो कौन सी स्टेट की है, तो वो है मेघालय की। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप नीचे अभी खुद से आंसर साइड पे लिखते जाइए कहीं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में लास्ट में बता देना टोटल थर्टी क्वेश्चन है, इसमें से आपके कितने क्वेश्चन जो है वो ठीक हुए हैं, तो उससे हमें भी एक मोटिवेशन मिलेगी। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, how many times has India won the world cup. जो क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ है ओडीआई वन डे इंटरनेशनल क्रिकेट जो होता है, तो वो इंडिया ने कितनी बार जीता है, ये क्वेश्चन है। और मैं आपको थोड़ी चीज़ें यहाँ पे एक्स्ट्रा बता दूं कि अगर आपको फ्यूचर में ऐसा क्वेश्चन आता है तो मेनली देखो पहली बार जो वर्ल्ड कप हुआ था नाइनटीन सेवेंटी फाइव में हुआ था। आपको क्या याद रखना है पहली बार, और ये एक क्वेश्चन में पूछा भी गया था Supervisor और Sub Auditor के एग्जाम में ये पूछा गया था कि नाइनटीन सेवेंटी में इसमें यहाँ पे मैंने ये क्वेश्चन नहीं लिया, दूसरे पेपर में पूछा गया था लक शिफ्ट में कि 1975 में जो वर्ल्ड कप हुआ तो उसको कौन सी कंट्री ने जीता था। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, 1975 में सबसे पहली बार इसको होस्ट किसने किया, तो इंग्लैंड ने किया। एक चीज़ ये याद रखनी है। और इसका जो था विनर कौन था, 1975 में विनर कौन था, और आपको ये भी याद रखना है 1975 में विनर इसका जो था वेस्ट इंडीज़ था, ठीक है, ये याद रखना है, वेस्ट इंडीज़ ने इसको जीता था। और उसके बाद हराया किसको था, रनर कौन था, और रनर जो था 1975 में वो ऑस्ट्रेलिया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया जो था वो इसका क्या था, 1975 में रनर था, ठीक है, ये लिख लेना। तो इसके बाद अब मैं 2019 में भी हुआ है तो वो मैं बता देता हूँ 2019 में जो हुआ है उसको किसने जीता है और कहाँ पे हुआ था। तो 2019 वाला जो है ये वर्ल्ड कप हुआ, इसको भी होस्ट करने वाली जो कंट्री थी वो इंग्लैंड ही थी, ठीक है। 2019 में भी इंग्लैंड ने होस्ट किया और विनर कौन था, 2019 में भी विनर जो था वो इंग्लैंड ही था। 2019 में इसको इंग्लैंड ने जीता है। और रनर कौन था, रनर जो था फ्रेंड्स 2019 में न्यूजीलैंड था, ठीक है, ये याद रखना है, न्यूजीलैंड इसका जो था वो रनर था। 2019 की बात करते हैं। अब मैं बात करता हूं आपको कि इंडिया ने इसको कब कब जीता है। इंडिया ने जो जीता है फ्रेंड्स इसको 1983 में इंडिया ने जीता था और 1983 में इंडिया ने जीता था। होस्ट किसने किया था, फिर से इसका आंसर जो है 1983 में होस्ट जो किया था वो इसको इंग्लैंड ने ही होस्ट किया था, ठीक है, ये आपको फिर से याद रखना, तीनों को होस्ट इंग्लैंड ने किया है। और इसमें विनर कौन था, विनर तो पता है आपको इंडिया ही था। और रनर कौन था, इंडिया ने किसको हराया था, इंडिया ने वेस्ट इंडीज को ही हराया था। जो पहला विनर था उसको इंडिया ने हराया था, वेस्ट इंडीज को हरा के इंडिया इसको जीत गया था। उसके बाद सेकंड टाइम इंडिया ने इसको कब जीता है, तो वो आपको याद रखना है, सेकंड टाइम इंडिया ने इसको जीता है 2011 में इंडिया ने जीता है। और होस्ट किसने किया, ठीक है, होस्ट इसको इंडिया ने भी किया था, कुछ मैच इसके इंडिया में हुए थे, कुछ इसके जो है वो बांग्लादेश में हुए थे और कुछ इसके जो है श्रीलंका में होते। इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका में जो कुछ मैच हुए थे। और इसमें विनर कौन था, विनर इंडिया ही था, ठीक है। और इंडिया ने हराया किसको था, रनर कौन था, तो रनर जो है इसमें वो रहा है फ्रेंड्स श्रीलंका, ठीक है। तो इंडिया ने 2011 में श्रीलंका को हराया और इंडिया जीता है। तीन जगहों पे हुए थे, इंडिया में, बांग्लादेश में और श्रीलंका में जो मैच हुए थे। तो दो ही बार इंडिया ने जीता था, ये क्वेश्चन पूछा गया था। ऐसे अगर कभी भी क्वेश्चन इसमें से जो मेन मेन थे तो मैंने आपको बता दिए। और ये जो है टू टाइम्स इंडिया ने जीता हुआ है, दो 1983 में जीता और उसके बाद 2011 में जीता। अगला जो क्वेश्चन है, in which Indian state is Ramgarh gas thermal power plant जो है ये कहाँ पे है, तो रामगढ़ गैस थर्मल पावर जो स्टेशन है ये कहाँ पे है फ्रेंड्स, राजस्थान में है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है, in which year did Bhopal gas tragedy occur, कब हुई थी फ्रेंड्स, बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये 2015 में एसआई के एग्जाम में पूछा गया, 2018 में टीचर के एग्जाम में पूछा गया, उसके बाद 2018 में रमसा का सब्जेक्ट स्पेसिफिक टीचर का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया, और उसके बाद अभी जो है यहाँ पे आ, Supervisor और Sub Auditor के एग्जाम में पूछा गया। तो बहुत बार ये क्वेश्चन JKSSB ने पूछा है, तो पॉसिबल हो सकता है। ये कहाँ पे हुआ था? एक डिजास्टर था, दुनिया के जितने भी इंडस्ट्रियल डिजास्टर हैं उनमें से एक इसको भी गिना जाता है, क्योंकि बहुत ही खतरनाक जो डिजास्टर हुआ था, जिसमें लगभग जो लोग हैं वो 5 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं, 5 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं इसमें पीड़ित हुए थे। और ऑफिशियल जो डेटा है मरने का जो बताया 3787 जो बताया गया है कि इसमें लोगों की डेथ हुई थी, बल बल्कि इसके डेथ ज़्यादा हुई थी। जो क्लेम्ड डेथ है, जो क्लेम किया था लोगों ने, तो वो 16,000 लगभग इससे आसपास डेथ थी, बट ऑफिशियल डेटा के ऊपर ये बताया गया है कि इसकी डेथ इतनी हुई थी। और, और इसके बाद बारे में आपको क्या याद रखना है, इसके बारे में ये याद रखना है कि जो मिथाइल आइसोसाइनाइड, यहाँ से कौन सी गैस लीक हुई थी, तो ये है मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस लीक हुई थी, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। और कौन सी कंपनी के द्वारा ये प्लांट लगाया गया था, यूनियन, अ, कार्बाइड इंडिया लिमिटेड के द्वारा जो लगाया गया था। तो ये आपको एक्स्ट्रा कुछ इन्फॉर्मेशन थी। तो यहाँ पे हुआ कब था, ये 1984 में हुआ था, ये याद रखना। Which among the following countries ruled Diu as the European colony in the Indian territory till 1961 तक? अ, यहाँ पे 1961 तक कौन से यूरोपियन थे जो इंडिया में रहे थे? तो देखो ये भी आपको याद होना चाहिए। देखो सबसे पहले यूरोपियन इंडिया में कौन से आए थे, सबसे पहला जो था नाइन, अ, सबसे पहले जो था वो 1498 में कौन से आए थे, Vasco da Gama, Vasco da Gama. और ये कहाँ के थे, पुर्तगाल के थे। और पुर्तगाल के जो वास्को डी गामा सबसे पहले इंडिया में आए थे, यूरोपियन जो सबसे पहले आए थे। और सबसे लास्ट कौन गए थे फ्रेंड्स, वो भी यही थे। सबसे लास्ट जाने वाले और सबसे पहले आने वाले यही थे। कौन से थे, पुर्तगाल के ही थे। और लास्ट जो, जो लोग गोवा और दीव तक 1961 में रहे थे, और तब तक भारत जो आज़ाद हो गया था और बाई पुलिस एक्शन जो है इनको निकाला गया था। ये बोलते थे कि गोवा और दीव जो है वो हमारी टेरिटरी है, तो इनको यहाँ से निकाला गया था। तो ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 20 जो है, in which year was Bachendri Pal awarded the third highest civilian award by the government of India? Government of India के द्वारा बचेंद्री पाल जो है, पहले आपको ये पता होना चाहिए बचेंद्री पाल क्या है, ये एक माउंटेनियर है, ठीक है, माउंटेनियर है। और इन्होंने 1984 में कहाँ पे जो पहुँचे थे, जो माउंट एवरेस्ट के ऊपर पहुँचे थे। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको जो है वो थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया है। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट सिविलियन अवार्ड सबसे बड़ा कौन सा है, तो वो है भारत रत्न। उसके बाद दूसरे नंबर पे कौन है, वो है पद्म विभूषण, ठीक है, ये वी से है जी, याद रखना, पद्म विभूषण। और तीसरे नंबर पे, ये तो आ गया फर्स्ट, ये आ गया दूसरे नंबर पे, और तीसरे नंबर पे जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो है पद्म भूषण। और नंबर फोर्थ पे जो सिविलियन अवार्ड है सबसे ज़्यादा वो है पद्म श्री। तो ये आपको याद रखना है। तो थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इनको दिया गया है पद्म भूषण। और पद्म भूषण इनको कब दिया गया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2019 में दिया गया है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से अवार्ड जो है हाईएस्ट, सेकंड हाईएस्ट, थर्ड कौन से हैं। और क्वेश्चन नंबर 21 जो है, who among the following is considered to be the founder of frozen, uh, modern frozen food industry के कौन है, तो इसका क्लियर आंसर जो है, इनका नाम है, uh, क्लेरेंस वर्साई जो है इनका आंसर है।
Question number 22, Charles de Gaulle जो है was the famous army officer and the former president of which of the following nation से। मोस्ट डिफिकल्ट की कैटेगरी में ये क्वेश्चन है, वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया है। और ये कौन से थे? चार्ल्स डी गॉल जो थे, जो एक आर्मी ऑफिसर थे और ये प्रेसिडेंट बने बाद में कौन से देश के बने, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। देखो ये पहले आपको पता हो कि ये कब बने, 1959 से लेकर 1969 तक जे प्रेसिडेंट बने और पहले जे एक आर्मी ऑफिसर थे। और ये किस कंट्री के बने थे? ये बने थे फ्रांस के, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर था। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 23 जो है, who among the following was the author of Kitab ul Rihla, ठीक है। किताब उल रहला जो है, रहला जे, सॉरी फॉर प्रोनाउंसिएशन अगर कोई गलत हो रहा हो, तो किताब उल रहला जो है किन ऑथर के द्वारा लिखी गई थी? ये एक ट्वेल्थ की हिस्ट्री में एक चैप्टर है ट्रैवलर करके, तो वहाँ पे भी जो बहुत सारे ट्रैवलर्स पढ़ाए गए हैं तो वहाँ से भी इसका आंसर मिल जाएगा। तो बुक्स एंड ऑथर से ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये इनका आंसर मैं बताने से पहले आपको बताऊंगा कि ये इन लिखी गई है, चलो आंसर बता देता हूँ मैं, इब्न आई बटूटा के द्वारा लिखी गई है। और ये भारत में आए थे थर्टीन थर्टी थ्री में, बीसी में आए, सॉरी थर्टीन थर्टी थ्री एडी में आए थे ये, ठीक है, एडी में आए थे। और ये वापस यहाँ से कब गए थे? ये गए थे थर्टीन फिफ्टी के आसपास यहाँ से वापस गए थे। और ये कहाँ के थे? मोरक्को के थे, ठीक है। ये याद रख लेना, मोरक्को जो है एक अफ्रीकन कंट्री है और अफ्रीका के ये थे। और जब जब भारत में आए थे तो उस टाइम इंडिया में रूल किसका था? तो तुगलक डायनेस्टी का था। तुगलक मतलब दिल्ली सल्तनत में तुगलक डायनेस्टी थी। और मोहम्मद बिन तुगलक जो थे, मोहम्मद बिन तुगलक जो थे, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक जो थे उस टाइम दिल्ली के राजा थे, तो इनके टाइम ये यहाँ पे आए थे। तो इसका राइट आंसर जो है वो डी है। Question number 24, which among the following is the longest tributary of river Ganga? Ganga की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी कौन सी है? तो मैं आपको पहले बता देता हूं कि गंगा की लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी जो है वो जमुना है। और ये गंगा, जमुना और एक सरस्वती है, ठीक है। सरस्वती भी एक रिवर है। जो तीनों रिवर गंगा, जमुना और सरस्वती जो है ये कहाँ पे, जिसको बोलते हैं त्रिदेवी संगम, ठीक है, त्रिदेवी संगम जो है ये यहाँ पे मीट करती है, सॉरी त्रिवाणी संगम है, ठीक है, त्रिवाणी, त्रिवाणी संगम। और ये कहाँ पे है? ये यूपी में है। और यूपी में कौन सी जगह पे है? प्रयागराज। प्रयागराज में ये एक जगह है और प्रयागराज में तीनों नदियां एक दूसरे के साथ मिलती हैं, जमुना, गंगा और सरस्वती मिलती हैं। और इसका जो राइट आंसर है वो है यमुना। लॉन्गेस्ट पूछी है तो ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये एक्स्ट्रा कुछ इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको बता दी। क्वेश्चन नंबर 25 जो है, in which among the following places did the Vaghra uprising take place 1844 में? तो ये कहाँ पे हुआ था? एक छोटा सा विद्रोह हुआ था और ये कहाँ पे हुआ था? बड़ौदा में हुआ था। ये बड़ौदा कहाँ पे है? गुजरात में है और 1844 में ये हुआ था।
Question number 26, where is the headquarter of UNESCO? United headquarter जो है पूछा गया है, बट इसकी फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए। United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस फ्रांस में है। Question number 27, who among the following has the authority to remove the chairman और the member of the state human right commission? जो है इनके मेंबर को कौन, चेयरमैन या इनके मेंबर को कौन हटा, हटा सकता है? तो किसके पास इनकी जो है अथॉरिटी है? तो फ्रेंड्स इसकी अथॉरिटी जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है, वही इनको, इनके मेंबर को रिमूव कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 जो है, where is the headquarter of National Bureau of Animal Genetic Resource located? तो National Bureau of Animal Genetic Resource का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पे है? तो ये भी फ्रेंड्स इसका जो है कर्नल में है। ये कहाँ पे है? पीछे ही हमने देखा था, यहाँ पे हरियाणा पे है। यहाँ पे अकबर का 13 ईयर की एज में जो है राज तिलक किया गया था। तो ये था इसका जो, जो सेंटर इसका कहाँ पे, हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये यहाँ पे लोकेटेड है। Question number 29, who among the following was the called the father of German reunification? World history से क्वेश्चन पूछा गया है, अगर आपको वर्ल्ड हिस्ट्री आपने अच्छे से पढ़ी है तो आप इसका आंसर जो है इजीली कर पाओगे। तो ये पूछा गया था कि जर्मन रीयूनिफिकेशन का जो है, अ, कौन थे इनमें से फादर ऑफ जर्मन रीयूनिफिकेशन? तो आप इसको एलिमिनेशन मेथड से भी इजीली कर सकते हो। देखो ये जो मिकेल जो है ना ये नहीं है क्योंकि ये रशिया के थे, रशिया के थे या फिर यूएसएसआर आप बोल सकते हो, क्योंकि रशिया, अ, जब कोल्ड वार चल रहा था नाइनटीन नाइंटी, 1991 के आसपास इनका मतलब इसके ही आस, आगे पीछे इनका नाम देखने को मिलता है। और जॉर्ज बुश आपको ये भी नहीं है क्योंकि ये तो यूएसए के थे। और उसके बाद नेल्सन मंडेला, ये भी इनका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि नेल्सन मंडेला कहाँ के थे? साउथ अफ्रीका के थे, साउथ अफ्रीका के थे। तो फिर आंसर कौन सा बचता है? तो जर्मनी की बात कर रहे हैं तो यही इसका आंसर जो है एलिमिनेशन मेथड से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, हेलमुट कोल। लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, और क्वेश्चन नंबर 13 जो है, with which Indian, Indian state is the Mompa handmade paper, paper जो है एसोसिएटेड। तो मोम्पा हैंडमेड पेपर जो है कहाँ किस स्टेट से जुड़ा हुआ है? तो ये हैंडमेड हाथों से बनने वाला पेपर कागज़ है, तो कौन से स्टेट में ये बनाया जाता है? तो इसका जो था वो राइट आंसर था अरुणाचल प्रदेश में ये है। तो फ्रेंड्स ये था आज का लेक्चर, अ, हो सकता है होपफुली आपको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करें, और चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लें, बहुत सारी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने यहाँ वहाँ पे दिया हुआ है, वो आपके लिए सारे वीडियोस हेल्पफुल रहेंगे। वहाँ पे बहुत सारे वीडियोस एमसीक्यू की भी हैं, वो भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। सोशल नेटवर्किंग हैंडल्स वहाँ पे दिए हैं, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, और इसकी पीडीएफ आपको विद आंसर जो है हमारे Telegram Channel से मिल जाएगी, वो एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट होगी, उसको भी जाके आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में किसी और टॉपिक के साथ, इसी का सेट सेकंड आएगा तो वो मैं बहुत ही जल्द अपलोड कर दूंगा। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thanks for watching this video.